दोस्तों अगर बहुत सी बार आपको भी होता है मैट्स के कुछ equation solve करने में problem या आपके आसपास में रहने वाले कुछ बच्चे या कुछ preparation करने वाले मैट्स को लेकि रहते हैं बहुत उल्जे हुए तो ये वीडियो है उन सब के लिए जाने के लिए देखिए मेरा पुरा व दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए learn with million और प्रेस कीजिए bell आइकन को मेरी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं हूं मिलेंद और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल learn with million और आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं एक ऐसी वेबसाइट के बारे में जो आपको help करेगी मैट्स की equations solve करने के लिए तो चलते हैं और देखते हैं कि ये वेबसाइट क्या करती ह वेबसाइट का नाम है mathway.com mathway.com नाम की ये वेबसाइट इसके एक इंटरफीस और इसकी फंक्शनलिटी दोनों को लेकर काफी समय से चर्चा में रहिए अब इसका इंटरफीस आपको लगता है बिलकुल एक रोज मर रहा है कि हमारे messaging application टाइप का या तो आप कह सकते हैं कि आप अगर कोई chatting application यूज कर रहे हैं उस type का आपको interface मिल जाता है और उसका जो keyboard आपको मिलता है वो हमारे daily के use होने वाले keyboard touchpad की तरह मिल जाता है तो यहाँ पे है यह इसका interface और इस interface में आप देख सकते हैं website open हो गई है अब यहाँ पे नीचे आपको दिख रहा है एक panel जिस में हैं कुछ symbols और mathematical equation मनाने के लिए special symbols और numeric pad पूरा दिया हुआ है और उसका use करके हम यहाँ पे हमरी problem type कर सकते हैं हम हमारा keyboard use करके भी problems type कर सकते हैं यहाँ पे दूसरा option यह है कि यहाँ पे आप maths की category wise means basic maths क्या operation करना है pre-algebra करना है, algebra करना है, trigonometric करना है, statics करना है, graphing करना है, chemistry करना है whatever जो भी आपकी problem के regarding है वो आप कर सकते हैं तो यहाँ चेंज कीजिए और उसको आप apply कीजिए और उसके बाद आपका यह जो keyboard यहाँ इसका input panel है वो भी चेंज गयाता है तो यहाँ पर basic में कुछ equation try करता हूँ, like हम try करते है, 44 divided by 5 multiply by 2, okay और उसके बाद इसको enter कर देते हैं, तो क्या होता है, कि उसको आपको कैसे answer चाहिए, वो आपको पूछेगा किस type से करना है आपको, तो evaluate कराते है उसको, evaluate करने के बाद उसने क्या किया, उसका form change कर दिया, क्या किया, 22 divided by 5 हो गया, फिर वो decimal form में उसने convert कर दिया, और अगर mixed number form में चाहिए, तो आपको यह answer उसका आएगा, तो ऐसे कोई सी भी ऐसी equation, complex equation, वो आपको solve कर देता है, बहुत थारी steps भी बताता है, initially यह solution के लिए, तो आपको solution directly provide कर देता है, पर आपको कुछ बहुत ज़्यादा elaboration चाहिए, तो उसके लिए आपको फिर pay करने की जरुत हो पर पूरी करता है, पर आपको और ज्यादा stepwise explanation या elaboration चाहिए, तो फिर आप उसके लिए जा सकते हैं, तो आई होप कि यह जो website है, कुछ unique है, कुछ different है, शायद कुछ लोगों को पहले से बता हो, बहुत सार लोगों को नहीं पता होती है, तो उसके लिए मैंने यह video बनाया है, जो या तो आपके खुद के, अगर आप competitive examinations या ऐसी math related problems से daily routine में deal करते हैं, तो उसके लिए, और या तो कुछ essay students जो अभी mathematics सीख रहे हैं, या वो confused रहते हैं, कि वो कोई उनके math problem solve कर रहे हैं, या कोई sums solve कर रहे हैं, और उनके solutions को लेके problem में रहते हैं, तो वो इसका use कर अगे, at least ये पता कर सकते हैं, कि जो वो solve कर रहे हैं, वो एक appropriate method है, या नहीं है, या जिस तरीके से उनने solve किया है, वो correct है, या नहीं है, आशे है, आपको मेरा ये video पसंद आया होगा, अगर आप चाहते हैं, कि ये video जार से जारा लोगों तक पहुँचे, और वो लोग भी इस website के बारे में जाने और इसको use करें, उनकी daily right की, जो ऐसी math related problems से उनको solve करने के लिए, तो इस video को अभी like कीजिए, और अगर मेरा channel अभी तक आपने subscribe नहीं किया है, तो जल्दी से जल्दी कीजिए, और उसके पास में है एक छोटा सा bell button, वो भी दबा दीजिए, ताकि आ आपको मिलेंगे मेरे page के updates सबसे पहले, so thank you for watching, मिलते हैं हमारे ऐसे ही किसी अगले वीडियो में,